तो आज का जो हमारा टॉपिक है करंट का टॉपिक है और बहुत छोटा सा टॉपिक है, केवल फोर टू फाइव मिनट्स का टॉपिक है। तो पूरी वीडियो देखें, बीच में बिल्कुल स्किप ना करें, इंपॉर्टेंट है, Current affairs का आपका टॉपिक है आज का। तो आज का जो टॉपिक है वो है आपका World's Oldest Cave Painting, यानी कि विश्व की सबसे पुरानी जो है गुफा पेंटिंग की खोज हुई है, उसके बारे में हमें पढ़ना है कि कौन सी पेंटिंग है, वो कहाँ मिली है और उसके क्या फीचर्स है, क्या विशेषता है, तो वो हम आज जो है वो देखेंगे। तो विश्व की सबसे पुरानी गुफा पेंटिंग, तो सबसे पहले जो ये पेंटिंग है, विश्व की सबसे पुरानी जो गुफा पेंटिंग है, ये आपके कहाँ मिली है? Indonesia में। तो Indonesia Indonesia का एक द्वीप है जिसका नाम है सुलावेसी द्वीप। तो Indonesia के सुलावेसी द्वीप में विश्व की सबसे पुरानी जो है गुफा पेंटिंग मिली है। और अब इसकी लोकेशन देखिए तो Indonesia में आप देखेंगे कि Indonesia जो है वो काफ़ी जो है वो फैला हुआ है, उत्तर जिसे हम नॉर्थ, मिड और साउथ में जो है वो डिस्टिंग्विश करते हैं। तो Indonesia का जो बीच का पार्ट है, जो आपका मध्य Indonesia जो पार्ट है, वहाँ पर आपका सुलावेसी द्वीप है जहाँ पर ये पेंटिंग मिली है। और ये जो द्वीप है ये लगभग एक लाख स्क्वायर किलोमीटर तक जो है ये आपका फैला हुआ है। क्लियर? तो ये हमने विशेषता देखी। साथ ही ये जो जहाँ पर आपका सुलावेसी द्वीप है, ये आपके जो एशिया महाद्वीप है और जो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है, इन दोनों महाद्वीपों के बीच में जो है आपका ये जो एरिया है ये पड़ता है। तो मध्य एशिया द्वीप का जो सुलावेसी द्वीप है ये कहाँ पड़ता है? आपके जो एशिया महाद्वीप है और आपका जो ऑस्ट्रेलियन महाद्वीप है, इन दोनों महाद्वीपों के बीच में आपका जो है सुलावेसी द्वीप जो कि Indonesia में है वो आता है। अब जितने भी अभी तक जो है आपके पुरातत्वविदों यानी कि जो आर्कियोलॉजिस्ट ने जो अब तक जो खोज की थी, उन सभी खोजों में, उन सभी जितनी भी अभी तक खोज की थी गुफा पेंटिंग की, उनमें से कहा जाता है, कहा जा रहा है कि ये जो पेंटिंग है जो मिली है सबसे पुरानी है। और ये जान लीजिए कि ये जो पेंटिंग मिली है वो एक किसकी मिली है, एक जंगली जानवर की मिली है। और वो जंगली जानवर कौन है? जंगली सुअर। तो पेंटिंग जो है आपके एक जंगली सुअर की मिली है। और पेंटिंग में दिखाया क्या जा रहा है कि एक जंगली जो सुअर है और उसके पीछे जो है एक शिकारी दौड़ रहा है, जिससे हमें पता लगता है कि ना पुराने समय में क्या होता है कि जो कि जो जंगली सुअर का जो है वो मानव के द्वारा शिकार किया जाता था, यानी कि जंगली सुअर है वो मानव के द्वारा खाया जाता था। तो इससे हमें ये बात पता चलती है। उससे उसके बाद हम देखते हैं कि ये जो पेंटिंग जो हमें मिली है सबसे पुरानी गुफा पेंटिंग, ये जो पेंटिंग है ये wall Painting है, भित्ति चित्र है, यानी कि दीवार पर जो है आपका ये जो चित्र है वो उकेरा गया है। तो wall Painting यानी कि हिंदी में जिसे हम क्या कहते हैं, भित्ति चित्र।
तो गुफा पेंटिंग में ये जो आपकी मिली है, ये आपकी जो पेंटिंग बनाई हुई है, ये दीवार पर बनाई हुई है और किस रंग से बनाई हुई है तो ये आपके रेड कलर, ये भी याद रखें कि रेड कलर से जो है, ये लाल वर्ण से जो है, ये पेंटिंग जो है वो केरी गई है। उसके बाद हम देखते हैं कि ठीक है, हमें पता लग गया कि एक जो है जंगली सुअर की पेंटिंग मिली है इस गुफा से, Indonesia के सुलावेसी द्वीप से जो है वो पेंटिंग मिली है, जो कि जंगली सुअर की मिली है। इसके जंगली सुअर की जिसके पीछे जो है एक शिकारी दौड़ रहा है, जिससे हमें ये पता लग गया कि उस जमाने में जंगली सुअर का शिकार करके खाया जाता था। लेकिन इसी द्वीप से थोड़ी और इसके आसपास की अगर हम जानकारी देखें तो इसी द्वीप से जो है कुछ साक्ष्य और मिले हैं और वो साक्ष्य मानव के मिले हैं और जिसे क्या कहा गया जाता है, होमनिन। तो होमनिन क्या है? अभी हमारी जो हम ह्यूमंस है, मानव है, इन हम मानव को साइंटिफिक अगर लैंग्वेज में देखें तो उसे क्या कहा जाता है? होमोसेपियंस। होमो सेपियंस। तो हम जो आज का मनुष्य है, हम होमोसेपियंस, और जो हमारे जो लुप्त हो चुके हैं आपके जो ह्यूमंस थे, जो आपके अब एक्सटिंक्ट हो चुके हैं ह्यूमंस, हमारे होमोसेपियंस के, और जो वो मानव जो अब एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, जो मानव की प्रजातियां जो अब लुप्त हो चुकी है, ये सब जो है कौन सी प्रजाति से आए हैं? ये सब होमनिन प्रजाति से आए हैं, यानी कि जो होमनिन है जिसके साक्ष्य सुलावेसी द्वीप से मिले हैं, ये हमारे जो है पूर्वज थे, ये हमारे वंशज थे। और ये जो है दो तीन लाख साल पहले ही, यानी कि दो से तीन लाख साल पहले ही होमनिन से जो है होमोसेपियंस जो है ये प्रजाति जो है वो निकल कर आई। तो ये भी जो फैक्ट है आप याद कर सकते हैं, साथ ही सुलावेसी द्वीप के साथ ही। और इसके अलावा अगर इससे पहले बात करें तो अभी जो है खोज हुई है सुलावेसी द्वीप से, विश्व की सबसे पुरानी जो है गुफा पेंटिंग मिली है। लेकिन इससे पहले जो गुफा पेंटिंग मिली थी वो भी आपकी यहीं से मिली थी आपके, और ये जो मिली थी कहाँ, कब मिली थी? 2019 में। तो दो, अब से पहले जो गुफा पेंटिंग की खोज हुई थी वो 2019 में हुई थी। और ये जो खोज की गई थी ये सेम जो जिन पुरातत्वविदों ने, जिन आर्कियोलॉजिस्ट ने ये सुलावेसी द्वीप से सबसे पुरानी गुफा पेंटिंग खोज निकाली है, इन्हीं ग्रुप ने, इसी आर्कियोलॉजिस्ट के ग्रुप ने 2019 में ही एक और जो है सबसे पुरानी गुफा पेंटिंग की खोज की थी, और वो किसकी थी? सुअर और भैंस की। तो ये भी आप याद रखें, अभी तक दो 2019 में जो खोज हुई थी सुअर और भैंस की, जो आपकी पुरातत्व ने जो पेंटिंग खोज की थी, ये सबसे पुरानी थी। लेकिन अब इसके बाद यहीं पर खोजी गई, सुलावेसी द्वीप से ही खोजी गई जो है जंगली सुअर की पेंटिंग जो है ये अब सबसे पुरानी ऐसी पेंटिंग है जिसकी खोज हुई है। इनसे पहले अगर देखा जाए तो इनसे पहले जो गुफा पेंटिंग जो विश्व की सबसे पुरानी थी वो कहाँ की थी, तो वो हमें यूरोप में मिली थी, लेकिन अब जो है ये आपके Indonesia में मिली है। याद रखें, करंट का टॉपिक है क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि कई बार पूछा जाता है कि वर्ल्ड्स ओल्डेस्ट जो है cave Painting कहाँ की है, तो आपको पता होना चाहिए Indonesia के सुलावेसी द्वीप। और कौन सी पेंटिंग है, जंगली सुअर की, जिसके पीछे शिकारी जो है वो दौड़ता हुआ नजर आ रहा है। और ये सबसे पुरानी है। और कैसी पेंटिंग है, दीवार पर उकेरी हुई है, wall Painting है, भित्ति चित्र है, जिसे रेड कलर से बनाया हुआ है। क्लियर? तो आज के लिए बस इतना ही, छोटा सा टॉपिक है, तो I hope आपको याद भी रहेगा और पूरा समझ अभी मेरे साथ ही याद हो गया होगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thank you so much.